नमस्कार दोस्तों, welcome to study IQ. दोस्तों, अगर आप एक एडवेंचर लवर हैं और आपको पसंद है एयर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ जैसे कि paragliding, sky diving, air racing etcetera, तो ये खबर आपको पसंद आएगी। दरअसल मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने हाल ही में इन सभी स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए एक policy, national air sports policy 2022 introduce की। इस पॉलिसी का मकसद है कि इन सभी एक्टिविटीज़ को सेफ, सस्टेनेबल और अफोर्डेबल बनाया जा सके। आज की अपनी इस वीडियो में हम इसी पॉलिसी के फीचर्स देखने वाले हैं और देखेंगे कि किस तरह से ये पॉलिसी इन एक्टिविटीज़ का, एडवेंचर स्पोर्ट्स का फ्यूचर और ज़्यादा ब्राइट करेगी। तो welcome to study I Q once again, and अगर आप मेरी वीडियोस की पीपीटीज डाउनलोड करना चाहें तो टेलीग्राम के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही में अगर आप Judiciary की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हैं, जिसमें आपको सभी major minor laws, local laws, answer writing practices and test series provide कराई जाती है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं एयर स्पोर्ट्स की। देखिए दोस्तों, ये एक बहुत ही वाइड टर्म है। इसमें वो सभी एक्टिविटीज़ जो कि मीडियम ऑफ द एयर, जो कि मिड एयर आप कंडक्ट करते हैं, राइट, वो सब आ जाती हैं, चाहे वो एरोबे, एरोबेटिक्स हो, एरो मॉडलिंग हो, हैंग ग्लाइडिंग हो, पैराग्लाइडिंग हो, स्काई डाइविंग हो, सब इसमें इन्वॉल्व हैं। अब जानते हैं कि ऐसे कौन से फीचर्स हैं जो कि हमें एनकरेज करते हैं ये पॉलिसी लेकर आने के लिए और इन एक्टिविटीज़ को प्रमोट करने के लिए। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि भारत की ज्योग्राफी और भारत की टोपोग्राफी एक एनकरेजिंग फीचर यहाँ पर निकलता है। देखिए, हम सब जानते हैं कि भारत के लगभग हर हिस्से में इन गेम्स को, इन एक्टिविटीज़ को आप कंडक्ट करा सकते हैं। साथ ही में भारत की जो वेदर कंडीशंस हैं, आप देखते हैं कि भारत में एक बहुत ही लंबा ऐसा पीरियड आता है जो कि गर्मियों का पीरियड रहता है, एक ऐसा पीरियड रहता है जहां पर ना तो क्लाउड्स ज़्यादा होते हैं और एक वेदर की फेयर कंडीशंस आप देखते हैं, हवाएं भी यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा तेज़ ना बहुत ज़्यादा स्लो होती हैं, तो आइडियल कंडीशंस यहाँ पर हो जाती हैं। साथ ही में एक बहुत ही बड़ी यूथ पॉपुलेशन हमारे भारत की है जो कि इन एक्टिविटीज़ में इंटरेस्ट रखती है। खासकर हम देखते भी हैं कि कई सारी जो हमारे जो यूथ हैं वो दूसरे देशों में जाकर इन एक्टिविटीज़ को लुत्फ़ उठाती हैं। एक और बहुत बड़ी वजह है वो ये कि हम भारत को एक हब के रूप में डेवलप करना चाहते हैं, एयर स्पोर्ट्स के हब के रूप में, जहां भारत में वर्ल्ड वाइड से यहां पे प्रोफेशनल्स आएँ, टूरिस्ट आएँ और इन एक्टिविटीज़ का मज़ा उठाएं। अब हम बात करते हैं अभी की क्या कंडीशन है। देखिए, एट प्रेजेंट एक ऑर्गेनाइजेशन है फेडरेशन एरोनॉटिक इंटरनेशनल, जो कि स्विट्ज़रलैंड बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो इन सभी एक्टिविटीज़ के लिए स्टैंडर्ड्स सेट करती है। ये ऑर्गेनाइजेशन 1905 से इस काम में लगी हुई है और जितने भी ग्लोबल इवेंट्स होते हैं एयर स्पोर्ट्स से जुड़े हुए, उनको भी यही एरो जो ऑर्गेनाइजेशन है ये कंडक्ट कराती है, यानी कि एफएआई ही कंडक्ट कराती है। एट प्रेजेंट इसके 100 मेंबर्स हैं।
अब हम बात करें तो भारत में हम इसी ऑर्गेनाइजेशन से इंस्पायर होकर एक जो national air sports policy लेकर आए हैं, ताकि हम भारत को 2030 आते आते एयर स्पोर्ट्स के जो इस एक्टिविटी है या जो एयर स्पोर्ट्स का जो फील्ड है उसमें हम काफ़ी हाई लेकर जाना चाहते हैं। इस air sports policy में कौन सी कौन सी गेम्स को कवर किया गया है, तो लगभग 11 ऐसी गेम्स हैं जो कि इस पॉलिसी में कवर की गई हैं। उसमें एरोबैटिक्स भी आ गया, उसमें आप एरो मॉडलिंग भी देखते हैं, बलूनिंग हो गया, ड्रोन्स हो गया, ग्लाइडिंग हो गया, हैंग ग्लाइडिंग हो गया, पैराशूटिंग हो गया, पैराग्लाइडिंग हो गया, देन पावर्ड एयरक्राफ्ट्स हो गया, रोटर एयरक्राफ्ट्स आप यहाँ पर देखते हैं। ये जो लिस्ट है इसी ये एग्जॉस्टिव नहीं है, इसमें और एक्टिविटीज़ को ऐड किया जा सकता है। अब हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, हम बेसिकली एक प्रॉपर गवर्नेंस स्ट्रक्चर लेकर आएंगे जहां पर चार लेवल्स पर गवर्नेंस स्ट्रक्चर हम इस्टेब्लिश करेंगे। उसका अभी हम मैप भी देखने वाले हैं। देखिए, सबसे टॉप लेवल पर यानी कि अपेक्स लेवल पर जो गवर्निंग बॉडी होगी उसे ASFI नाम दिया गया है, air sports federation of India. ये सबसे टॉप लेवल पर होगी। उसके बाद हम देखेंगे कि जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उन सबकी अपनी अपनी एसोसिएशंस होंगी। जैसे कि अभी हमने बात की कि यहाँ पर लेट्स से बलूनिंग है या ड्रोन्स है या ग्लाइडिंग है, तो नेशनल लेवल पर एक ग्लाइडिंग एसोसिएशन होगी। उसके बाद हम क्या देखेंगे, उसके बाद हम रीजनल लेवल पर एसोसिएशंस बनेंगी, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एसोसिएशंस बनेंगी। Let's have a look at the whole structure. जैसे कि मैंने कहा कि नेशनल लेवल पर ASFI होगी जो कि इंडिया लेवल पर होगी। फिर हर एयर स्पोर्ट एक्टिविटी के लिए यहाँ पर अलग-अलग यहाँ पर एसोसिएशंस बनेंगी। जैसे कि भारत में होने वाली स्काई डाइविंग के लिए sky diving association of India होगी, इसी तरह से पैराग्लाइडिंग एसोसिएशन ऑफ इंडिया होगी, aero modelling association of India होगी। अब हम बात करते हैं रीजनल लेवल पे, यानी कि स्टेट या फिर यूटी लेवल पर हमें क्या देखने को मिलेगा कि हर एक्टिविटी की आगे फर्दर सब एसोसिएशंस होंगी। यानी कि जैसे हमने कहा कि national sky diving association of India, उसके बाद तमिलनाडु की स्काई डाइविंग एसोसिएशन हो सकती है, महाराष्ट्र की स्काई डाइविंग एसोसिएशन होगी, नॉर्थ ईस्ट रीजन की स्काई डाइविंग एसोसिएशन होगी। इसी तरह से paragliding association of India, Tamil Nadu की पैराग्लाइडिंग एसोसिएशन, महाराष्ट्र की अलग एंड अलग अलग, इस तरह से। फिर रीजनल लेवल के बाद आता है डिस्ट्रिक्ट लेवल। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर मान लीजिए स्काई डाइविंग की हम बात करें, महाराष्ट्र में मुंबई की एक ऑर्गेनाइजेशन होगी, पुणे लेवल पर एक होगी, नागपुर लेवल पर अलग से होगी। तो इस तरह से यहाँ पर हमने फोर टियर्ड स्ट्रक्चर लेकर आए हैं इन एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करने के लिए, इन्हें स्टैंडर्डाइज करने के लिए। ASFI की अगर हम बात करें जो कि अपेक्स लेवल की बॉडी है, air sports federation of India, हमने कहा ये एक ऑटोनॉमस बॉडी होगी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के अंडर रहकर काम करेगी। यही एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होगी जो कि भारत की एयर स्पोर्ट्स को अलग अलग वर्ल्ड की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनमें जाकर रिप्रेजेंट करेगी। इसमें हमने क्या कहा, that shall provide governance over all aspects of air sports. तो इसमें जितने भी गवर्नेंस के एस्पेक्ट्स हैं, चाहे वो रेगुलेशंस हो, कहाँ कहाँ ये एक्टिविटीज़ परफॉर्म होनी चाहिए, लाइसेंसिंग हो, जो भी यहाँ पर गाइडलाइंस होंगी वो सब इसी की देखरेख में यहाँ पर लाई जाएंगी। It shall conduct promotional event. So Bharat में एयर स्पोर्ट्स को प्रमोट करने के लिए जो भी इवेंट्स होंगे वो भी इसी के अंतर्गत कंडक्ट कराए जाएंगे। उसके बाद हमने कहा जी नेशनल एयर स्पोर्ट्स एसोसिएशंस होंगी, जैसे कि अभी हमने कहा कि स्काई डाइविंग की एक एसोसिएशन होगी। उसमें क्या होगा, उसमें हमने कहा कि national air sports association shall be accountable to A S F I, ये अकाउंटेबल होगी। और देखिए एक चीज को समझ कर चलें, चाहे वो पैराग्लाइडिंग है या फिर वो स्काई डाइविंग है या फिर एयर रेसिंग है, सब में सेफ्टी स्टैंडर्ड्स या सबकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो अलग-अलग होती हैं, रेगुलेशंस अलग-अलग होती हैं। तो हर स्पोर्ट के लिए ये जो नेशनल एयर स्पोर्ट्स एसोसिएशन होगी वो उस स्पोर्ट के लिए अकाउंटेबल होगी, उस स्पोर्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगी, उस एक्टिविटी की जो भी गाइडलाइंस होंगी, जो भी नॉर्म्स होंगे वही ऑर्गेनाइजेशन बनाएगी। वही ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स जो हैं अपने प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी एटसेट्रा को भी जो है इलेक्ट करेंगे। इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जैसे कि मैंने आपको कहा कि हर नेशनल लेवल की जो एसोसिएशन है वो अपनी यहाँ पर जो भी रेगुलेटरी इश्यूज हैं जैसे कि सेफ्टी, ट्रेनिंग, लाइसेंसिंग एटसेट्रा वो सब यहाँ पर देखेंगे। और यहाँ पर जितने भी यहाँ पर कोऑर्डिनेट करने वाली एक्टिविटीज़ होंगी, जैसे एयर ट्रैफिक कंट्रोल से कोऑर्डिनेट करना है, वो सब भी यहाँ पर इन्हीं के एम्बिट में आ जाएगा। फाइनेंशियली अगर हम बात करें तो फाइनेंशियल लेवल पर हमें देखने को मिलता है कि इन स्पोर्ट्स को सस्टेनेबल बनाने की बात की जा रही है। ऐसे में पैसा कहाँ से आएगा, तो कॉरपोरेट इन्वेस्टर्स को भी यहाँ पे हम प्रमोट करेंगे, स्पॉन्सर्स को भी हम प्रमोट करेंगे, इवेंट्स एंड मीडिया राइट्स भी यहाँ पर होंगे। हम देखते हैं आईपीएल अगर कहीं पे खेला जाता है तो वहाँ पर मीडिया राइट्स की बात आ जाती है कि आईपीएल को शूट किया जा रहा है तो वो कौन उसको लेकर जाएगा दर्शकों तक। इसी तरह से अगर कहीं पर स्काई डाइविंग से जुड़ी हुई एक्टिविटी है तो वहाँ पर भी शूटिंग्स होंगी, मीडिया राइट्स होंगे एंड मीडिया राइट्स भी अपने आप में पैसा लेकर आएंगे। साथ ही में ASFI may seek financial support from the government of India. So government of India से भी पैसा लिया जा सकता है, फाइनेंशियल सपोर्ट ली जा सकती है। कोलैबोरेशन विद आर्म्ड फोर्सेस, देखिए अभी हम एयर स्पोर्ट्स को प्रमोट करने की बात कर रहे हैं, लेकर आने की बात कर रहे हैं, बट हम ये भी जानते हैं कि जितनी भी हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं, चाहे वो आप सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस की बात करें या फिर हमारी police forces, state police forces भी की भी हम बात करें, तो इनमें ऑलरेडी ये एक्टिविटीज़ ऑपरेशनल लेवल पर कंडक्ट कराई जाती हैं। हम देखते हैं कि स्काई डाइविंग वगैरह यहाँ पर जो है आर्म्ड फोर्सेस में होती रहती है। सो उनकी भी मदद ली जाएगी, ministry of defence and ministry of home affairs के साथ भी यहाँ पर कोऑर्डिनेट किया जाएगा एएसएफआई के द्वारा, और उनसे उनके इंफ्रास्ट्रक्चर को भी इस्तेमाल करने की यहाँ पर बात की जा रही है, उनसे भी यहाँ पर गाइडेंस ली जाएगी।
ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेस की अगर हम बात करें तो हमने क्या कहा कि एफएआई जो एक नेशनल इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है जो कि स्विट्जरलैंड बेस्ड है, वो रिकग्नाइज की जा चुकी है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा। अब इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है एयर स्पोर्ट्स को भी ओलंपिक्स का हिस्सा बनाने की बात कर रही है। ऐसे में इंडिया जो एफएआई का मेंबर यहाँ पर बनेगा वो भी यहाँ पर क्या होगा, वो यहाँ पर इन्हीं गाइडलाइंस को फॉलो करेगा। उसके बाद सेफ्टी की अगर हम बात करें तो ये आखिरी पॉइंट है सेफ्टी वाला। इसमें हम देखते हैं कि जैसे कि हमने कहा कि सभी एसोसिएशंस को सेफ्टी नॉर्म्स यहाँ पर सेट करने होंगे। अगर कहीं पर कोई इंसिडेंस हो भी जाता है तो वहाँ पर रिपोर्टिंग करनी होगी। अगर कहीं पे सेफ्टी नॉर्म्स को कंप्लाई नहीं किया जाता है तो यहाँ पर स्पष्ट किया गया है कि in case of non compliance यहाँ पर डिसिप्लिनरी एक्शन लिया जाएगा। और अगर कहीं पे मान लीजिए कोई, कोई यहाँ पर एक्सीडेंट हो जाता है, उसकी रिपोर्टिंग जो है वो यहाँ पर मैंडेटरी की गई है। इन केस आप रिपोर्टिंग नहीं करते हैं और एडिक्वेट सेफ्टी मेजर्स नहीं लेते हैं तो आपके खिलाफ यहाँ पर एक्शन लिया जाएगा। ये एक ऐसी पॉलिसी है जो कि एडवेंचर स्पोर्ट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होगी। इन्वेस्टर्स के मन में एक भरोसा लेकर आएगी कि हाँ, हम इस फील्ड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, टूरिज्म को इससे बढ़ावा मिलेगा एंड जो हमारी यूथ है उन्हें इन एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करने के लिए दूसरे देशों में जैसे कि स्पेन एटसेट्रा जाने की ज़रूरत नहीं है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी एंड आप भी मेरी तरह एक्साइटेड होंगे इस एयर स्पोर्ट्स पॉलिसी को लेकर। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead.